अब एक तरफ वरणसी में जिला जजच के सामने एसाई सर्वे रिपोर्टर पेश करने वाली है वहीं दूसरी तरफ इदगाह में भी मंदर के सबूत हैं क्या क्योंकि सबूत नमर बन देख लीजिए दिवारों पर ओम के निशान ये इस तरीके से तस्वीरे सामने आरे पलके भी निशान यहां भी देखने को मिले मतुरा शाही इदगाह में और इसके साथ साथ सबूत नमर तीन की बात करें तो खुदाई की दौरान कई मूर्तिया मिली सबूत नमर चार उननीस सो त्रेपन में खुदाई की कुछ तस्वीरे सामने आई और हिंदू पक्ष इन के लड़ाईट को अब छेवरेक में विगम उसका वहालान काफा सामने सब्सक्राइं के तो यहां लिए सब्सक्राइब तसक्राइब पुराया चाहिंगे क्या एकि इससा नहीं इस में आपको बताएंगे कि जो आड़ोकेट कमिशन की चीजों में हुआ था उसे जादा चीजे इस रिपोर्ट में पश्ट होगी तो सर्वे में आपने देखा क्या कुछ विश्व शंकर जायन जो हिंदू पक्ष के वकील थे उनकी तरब से बाते कहीं गई हैं दो समцев दाता इस वक्त हमारे साँ जुड़ चुके हैं नितीश हमारे साँ जुड़े हुएं वारानसी से इसके अलावा विवेख हमारे सा जुड़े हुएं हैं प्रयाग्राज। सबसे पहले नितीश आपका रुख कर रही हूँ मैं, अब से कितने वक्त के बाद कोड के भीतर ये कारेवाही शुरू हो जाएगी, ASI सर्वे रिपोर्ट का पेश करेगी? देखिए अभी तक का अपडेट आपको बता दूँ कि जो हिंदू पक्ष है, वो कोड में पहुँच चुका है, और एक अपडेट और है कि अब जो ASI के अधिवक्ता है, उन्होंने ASI की रिपोर्ट वहाँ पर पढ़नी शुरू कर दी, यानि जो कुछ पढ़ने हैं, वो जुड़ा हुआ अन्य पडेट है, वो भी सामने आजायेगा, कि आखिर इस रिपोर्ट में क्या क्या है, अमित कुमार से हमने बातचीत बिके, उनसे जानना चाहा, कि आखिर यह रिपोर्ट कितनी महतवपूर्ण, और इसमें क्या क्या है, तो उनका साब तोर पर ये कहना है कि साब छे मिले हैं और मिलने के साथ ही आपको बता दें कि महत्वपूर्ण मान रहे हैं इस पूरे मामले में इस रिपोर्ट को और महत्वपूर्ण है भी क्योंकि बिल्कुल दो वितीश ये बड़ा अपडेट दे रहे हैं कि एस आई ने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी है ये रिपोर्ट अभी पढ़ी जा रही है बहुत लंबी रिपोर्ट है और इसके कुछ महत्वपूर्ण हिस्से जो हैं वो कोट के सामने इस वक्त पढ़े ज रहे हैं तो इस वक्त की बड़ी खबर वारारसी से आपको बता रहे हैं ग्यानवापी परिसर का लंबा सर्वे चला है और सर्वे के बाद एस आई ने एक रिपोर्ट तयार की है सूत्र हमारी ये बता रहे हैं कि तकरीबन 1550 के आसपास ये रिपोर्ट हो सकती है और इसका प्रमुख जो हिस्सा है वो पढ़ना शुरू कर दिया गया है जिला जजज के सामने जो एस आई के वकील है वो अपनी रिपोर्ट पढ़ रहे हैं कि एस आई ने कौन-कौन से तत्यप, कौन-कौन से चिन, कौन-कौन से चीज़ें अंदर जाच के दौरान अपने सर्वे के दौरान पाई है